Biology class 12 chapter 7 gene abhivyakti एवं नियमन, यानी expression and regulation of gene का पार्ट वन लेकर के आए हैं। इस पार्ट के अंतर्गत gene किसे कहते हैं, gene abhivyakti किसे कहते हैं, gene कहाँ पाई जाती है, gene तथा Protein में क्या संबंध होता है, gene प्रकटन या main step of gene expression क्या होते हैं, और अणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत यानी central dogma आदि को चित्र सहित आसान भाषा में समझाएँगे। तो चलिए सबसे पहले gene किसे कहते हैं और gene कहाँ पाई जाती है ये जान लेते हैं। देखिए, जैसे ये एक मानव सेल है, मानव की कोशिका है और कोशिका के अंदर केंद्रक होता है। जो मानव की कोशिका होती है, कोशिका के अंदर केंद्रक होता है और केंद्रक के अंदर ये देखिए इस तरह से क्रोमैटिन तंतु पाया जाता है, धागेनुमा संरचना पाई जाती है। इस धागेनुमा संरचना को क्या कहा जाता है? क्रोमैटिन तंतु कहा जाता है। जब कोशिका विभाजन होने लगता है, कब? कोशिका विभाजन के समय, कोशिका विभाजन के समय ये जो क्रोमैटिन तंतु होते हैं ये छोटे-छोटे और मोटे-मोटे हो जाते हैं, तब इन्हें गुणसूत्र कहा जाता है। गुणसूत्र कहो चाहे क्रोमोसोम कहो, क्रोमोसोम यानी कोशिका विभाजन के समय यही क्रोमैटिन तंतु छोटे और मोटे हो जाते हैं, तब इन्हें गुणसूत्र या क्रोमोसोम कहा जाता है। ये जो गुणसूत्र है, अगर इसमें से एक गुणसूत्र को लें, ये जैसे गुणसूत्र है, ये गुणसूत्र डीएनए से मिलकर बना हुआ है। डीएनए से, जैसे इतने से भाग को हम उच्च आवर्धन क्षमता वाली सूक्ष्मदर्शी से देखें तो इस तरह से डीएनए निकलेगा, यानी गुणसूत्र डीएनए से मिलकर बना है। ये है गुणसूत्र और ये है डीएनए। और जो डीएनए होता है इसमें जीन्स पाए जाते हैं, जैसे ये चमक रहे हैं मोतियों की माला जैसे, तो ये क्या होते हैं? जीन्स होते हैं, gene. इसका मतलब ये हुआ कि gene कहाँ पाई जा रही है, तो कोशिका के अंदर जो गुणसूत्र होते हैं उन पर gene पाई जा रही है। कहने का मतलब ये है गुणसूत्रों पर डीएनए होता है और डीएनए पर gene पाई जाती है, यानी गुणसूत्र पर डीएनए और डीएनए पर gene पाई जाती है। अब आपको पता चल गया कि gene कहाँ होती है और gene वास्तव में एक है क्या, तो आनुवांशिक इकाई होती है, आनुवांशिक इकाई होती है gene. जैसे हमारे शरीर की इकाई कोशिका थी, वैसे ही ये आनुवांशिक इकाई होती है, जेनेटिक यूनिट होती है gene, जो माता-पिता के लक्षणों को उनकी संतानों में ले जाती है। तो अब gene की परिभाषा क्या होगी, तो देखिए gene की परिभाषा आप कैसे लिखेंगे, डीएनए अणु का ऐसा खंड जिसमें विशिष्ट प्रोटीन्स अणुओं के संश्लेषण के लिए न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम के रूप में सांकेतिक सूचना संचित रहती है, उसे ही gene कहा जाता है। यानी डीएनए अणु का ऐसा खंड होता है जिसमें न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम के रूप में सांकेतिक सूचनाएं संचित रहती हैं, और किस लिए? तो Protein अणुओं के संश्लेषण के लिए, Protein अणुओं को बनाने के लिए न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम के रूप में सांकेतिक सूचना संचित रहती है gene में। अथवा इसी परिभाषा को हम दूसरी तरह से कह सकते हैं कि डीएनए अणु का एक ऐसा खंड जिसमें किसी लक्षण का अनुवांशिक कूट निहित होता है, gene कहलाता है। डीएनए अणु का ऐसा खंड होता है gene जिसमें किसी लक्षण का अनुवांशिक कूट निहित होता है या अनुवांशिक कोड निहित होता है, उसे ही क्या कहा जाता है? gene कहा जाता है। मतलब ये हुआ कि gene हमारी अनुवांशिक विशेषताओं की जानकारी रखता है। जो अनुवांशिक विशेषताएं होती हैं या मानव की जो अनुवांशिक विशेषताएं होती हैं उनकी ये जानकारी रखता है। जैसे हमारे बालों का रंग कैसे होगा, हमारे बालों का रंग कैसा होगा, ऐसे ही आंखों का रंग कैसा होगा, बीमारियां, तो ये सब क्या है, अनुवांशिक लक्षण होते हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि जो gene होती है ये हमारे अनुवांशिक विशेषताओं या लक्षणों की जानकारी रखती है, संचित रखती है। इसका मतलब ये हुआ, ये दोनों परिभाषाओं का अर्थ ये हुआ। या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्रों पर स्थित अनुवांशिक इकाई, गुणसूत्रों पर स्थित अनुवांशिक इकाई जो किसी जीवधारी के फीनोटाइप, फीनोटाइप लक्षण का निर्धारण करती है, जो किसी जीवधारी के फीनोटाइप लक्षण का निर्धारण करती है, उसे ही gene कहा जाता है। तो इस चित्र से आपको परिभाषा समझ में आ गई होगी कि गुणसूत्र पर स्थित अनुवांशिक इकाई जो किसी जीव के फीनोटाइप लक्षण का निर्धारण करती है, उसे ही gene कहा जाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि gene क्या होती है और कहां पाई जाती है। चलिए अब gene abhivyakti क्या है इसे समझा देते हैं। gene abhivyakti या gene expression या इसी को gene प्रकटन भी कहा जाता है। तो ऐसी प्रक्रिया जिसमें किसी gene में उपस्थित सूचना के प्रयोग से किसी gene उत्पाद का निर्माण होता है, gene abhivyakti या gene व्यवहार कहते हैं। क्या कहा गया है कि ऐसी प्रक्रिया जिसमें किसी gene में उपस्थित सूचना के प्रयोग से किसी gene उत्पाद का निर्माण होता है। gene में उपस्थित जो सूचनाएं होती है, जैसे ये gene है तो इन gene में जो सूचनाएं संचित रहती हैं, सूचना के प्रयोग से कि-, किसी gene उत्पाद का निर्माण होता है, उसे ही gene abhivyakti या gene व्यवहार कहा जाता है। अथवा इसी परिभाषा को हम दूसरी तरह से भी कह सकते हैं कि gene को उनके कार्यात्मक उत्पादों में बदलने को gene abhivyakti कहा जाता है। जो gene है, ये gene कार्यात्मक उत्पाद में बदल जाएं, जैसे ये gene है तो ये gene कार्यात्मक, कार्यात्मक उत्पाद में चेंज हो जाए तो उसे ही gene abhivyakti कहा जाता है। यानी gene प्रकट हो जाए या अपने प्रभाव को प्रकट करे, उससे कोई उत्पाद बनाए तो उसे ही अ, gene abhivyakti या gene expression कहा जाता है। अथवा gene abhivyakti को gene प्रकटन भी कहा जाता है। Gene प्रकटन। आपको यहीं पर एक जानकारी बता दें कि जो gene होते हैं, gene सक्रिय डीएनए खंडों के बने होते हैं, सक्रिय डीएनए खंडों के बने होते हैं, gene सक्रिय डीएनए खंडों के बने होते हैं। और जो डीएनए है, डीएनए को सभी जैविक क्रियाओं की सूचनाओं का भंडार कहा जाता है। डीएनए को सभी जैविक, सभी जैविक क्रियाओं की सूचनाओं, सूचनाओं का भंडार कहा जाता है। डीएनए को सभी जैविक क्रियाओं की सूचनाओं का भंडार कहते हैं या डीएनए को सूचनाओं का टेप कहा जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी सूचनाएं संचित रहती हैं gene के माध्यम से या gene में। चलिए अब gene abhivyakti अथवा gene प्रकटन के मुख्य पदों को बता देते हैं, यानी main steps of gene expression को जान लेते हैं। Gene abhivyakti अथवा gene प्रकटन के मुख्य बिंदु या मुख्य पद इस चित्र के माध्यम से समझेंगे। देखिए, जो डीएनए होता है, जो डीएनए है, डीएनए में सन्निहित सूचनाएं जो होती हैं, एमआरएनए, डीएनए में जो संचित सूचनाएं हैं या सन्निहित सूचनाएं हैं, ये एमआरएनए में अनुलेखित होती हैं, ट्रांसक्रिप्शन इनका होता है या अनुलेखित हो करके कोशिका द्रव्य में पहुंचते हैं। जैसे ये, अ, एक कोशिका है और ये केंद्रक है, केंद्रक के अंदर क्रोमेटिन तंतु पाया जाता है और क्रोमेटिन तंतु वास्तव में गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्रों पर डीएनए होता है। तो जो डीएनए है, डीएनए में जो संचित सूचनाएं हैं, ये एमआरएनए में ट्रांसक्रिप्शन इनका होता है या अनुलेखित होकर के कोशिका द्रव्य में यहां पर आ जाती हैं, कोशिका द्रव्य में आती हैं। और यहां पर आने पर जो राइबोसोम होते हैं, राइबोसोम हैं, अमीनो अम्ल हैं, टीआरएनए है, विशिष्ट एंजाइम है, इनकी सहायता से नए नए Protein अणुओं का संश्लेषण होता है या नए नए Protein अणु बनते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो gene abhivyakti है या gene प्रकटन है, इसमें जो डीएनए है, डीएनए आरएनए और पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला जो होती है इनका संबंध होता है। देखिए यहाँ पर डीएनए का एक खंड बनाया गया है, तो ये डीएनए में संकेत संचय पद्धति है, यानी mechanism of storing genetics information है। अनुवांशिक कूट के रूप में ये स्टोर होता है और फिर इसका ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में एमआरएनए के रूप में हो रहा है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में एमआरएनए के रूप में हो रहा है, यानी डीएनए से आरएनए में सूचनाओं का अनुलेखन हो रहा है। डीएनए से आरएनए में सूचनाओं का अनुलेखन मतलब transfer of information from the DNA to RNA. और इसके बाद ये जो आप चित्र देख रहे हैं इधर वाला, तो ये आरएनए की जो सूचनाएं हैं, ये पॉलीपेप्टाइड जो चेन है, जो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला है, इसमें इनका अनुवादन हो रहा है, यानी आरएनए से सूचनाओं का अनुलेखन पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के रूप में हुआ। कुल मिलाकर कहा जाए तो डीएनए से एमआरएनए यानी आरएनए बनता है और एमआरएनए से पॉलीपेप्टाइड चेन बनती है या पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला बनती है, या कह लीजिए कि Protein का निर्माण होता है। सीधे सीधे कह लीजिए कि Protein का निर्माण होता है। तो ये gene प्रकटन के मुख्य बिंदु हैं। इस तरह से gene प्रकट होती है, तो इस तरह से Protein बनती है। चलिए अब gene और Protein में संबंध को बता देते हैं। gene और Protein में क्या-क्या संबंध है और कैसे कैसे इसकी व्याख्या की गई है। तो gene तथा प्रोटीन्स में संबंध, यानी कि relation between gene and protein. तो इसमें क्या-क्या संबंध है आपको बता दें कि इस संबंध में दो परिकल्पनाएं दी गई, दो परिकल्पनाएं दी गई हैं। जो gene तथा Protein है, इस संबंध में दो परिकल्पनाएं प्रस्तुत की गई हैं। एक परिकल्पना कौन सी है? एक gene एक एंजाइम, एक gene एक एंजाइम परिकल्पना। इस परिकल्पना को किसने दिया था? बीडल एवं टाटम ने। बीडल एवं टाटम ने दिया था। एक gene एक एंजाइम परिकल्पना बीडम एवं टाटम ने प्रस्तुत की थी। आपको बता दें, one gene one gene mRNA, एक रिएक्शन आपको दिखा रहे हैं और इसी से एक gene एक एंजाइम परिकल्पना हो जाएगी। तो वन gene एमआरएनए, यहां बना Protein, Protein और फिर बना एंजाइम, एंजाइम। कहने का मतलब यह है कि एक gene एक एंजाइम परिकल्पना हो गई इस तरह से। मतलब बीडल एवं जो टाटम थे, इन्होंने एक gene एक एंजाइम परिकल्पना प्रस्तुत की थी और इस परिकल्पना में इन्होंने बताया क्या था कि यदि एक जैव रासायनिक प्रक्रिया, कोई भी जैव रासायनिक प्रक्रिया है, यदि एक जैव रासायनिक प्रक्रिया कई चरणों में पूरी होती है तो प्रत्येक चरण, कोई एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है कई चरणों में पूरी हो रही है तो प्रत्येक चरण एक एंजाइम के द्वारा नियंत्रित होता है, एंजाइम के द्वारा, और प्रत्येक एंजाइम के संश्लेषण की सूचना gene में संचित रहती है। वो एंजाइम कैसे बनेगा, इसकी सूचना gene में संचित रहती है, इकट्ठा रहती है। तो आप समझ गए, वन gene वन एंजाइम परिकल्पना में क्या कहा गया है कि यदि कोई जैव रासायनिक प्रक्रिया है तो ये कई चरणों में पूरी हो रही है और प्रत्येक चरण एक एंजाइम के द्वारा नियंत्रित हो रहा है और प्रत्येक एंजाइम के जो संश्लेषण की सूचना है, एंजाइम के जो बनने की सूचना है, वो gene में gene में संचित रहती है, इकट्ठा रहती है। ये इन्होंने बताया। इसके बाद में दूसरी परिकल्पना दी इन्होंने, एक gene एक पॉलीपेप्टाइड परिकल्पना, पॉलीपेप्टाइड परिकल्पना इन्होंने दी थी। तो ये जो दूसरी परिकल्पना है, एक gene एक पॉलीपेप्टाइड परिकल्पना, इसे भी बीडल एवं टाटम ने दिया था। और इसमें इनको ज्ञात हुआ कि इसमें जो परिकल्पना एक gene एक एंजाइम थी थोड़ी सी गलत थी, इसलिए दोबारा से इन्होंने एक gene एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला प्रस्तुत की। और इसमें बताया जो एक एंजाइम होता है, एक एंजाइम से एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं बनती हैं। जैसे one gene one gene mRNA और पॉलीपेप्टाइड चेन। इसमें क्या बताया था कि जो एक एंजाइम होता है, एक एंजाइम से एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं बनी होती हैं तथा पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के संश्लेषण के लिए एक ही gene होता है, एक ही gene. और इस आधार पर इन्होंने एक gene एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला प्रस्तुत की। तो इनको अभी लिखना भी बताएंगे, पहले यहां समझ लीजिए, फिर कैसे लिखेंगे परीक्षा में ये भी आपको समझाएंगे। चलिए अब अणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत अथवा central dogma या central dogma molecular biology को समझा देते हैं। देखिए central dogma वास्तव में है क्या, तो जो डीएनए होता है, डीएनए से आरएनए का निर्माण होता है और आरएनए से Protein बनती है। डीएनए से आरएनए का निर्माण होता है और आरएनए से Protein बनती है। आपको मैंने पहले समझाया था जब डीएनए रेप्लिकेशन बताया था कि डीएनए से डीएनए बनने की क्रिया रेप्लिकेशन कहलाती है, रेप्लिकेशन कहलाती है। जब डीएनए से डीएनए बन रहा है तो उसे रेप्लिकेशन कहा जाता है, और जब डीएनए से आरएनए बन रहा है तो उसे ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। और जब आरएनए से Protein का निर्माण होता है तो उसे ट्रांसलेशन कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि यहां पर डीएनए से डीएनए बन रहा है तो ये क्या कहलाया, रेप्लिकेशन कहलाया। डीएनए से आरएनए बन रहा है तो इसे ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, और आरएनए से Protein बन रही है तो इसे क्या कहा, ट्रांसलेशन या अनुवादन कहा है। तो डीएनए से डीएनए बनना द्विगुणन हो गया, डीएनए से आरएनए बनना अनुलेखन हो गया, और आरएनए से Protein बनना क्या हो गया, ट्रांसलेशन या अनुवादन हो गया। या अणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत पहला है, यानी सूचनाओं का एक दिशित प्रवाह।
सूचनाओं का एक दिशिक प्रवाह, एक दिशिक प्रवाह होता है। ये डीएनए से आरएनए और आरएनए से Protein, चाहे आप इसको एमआरएनए भी कह सकते हो। ये पहला हुआ सूचनाओं का एक दिशिक प्रवाह, आणुजैविकी के केंद्रीय सिद्धांत में पहला हुआ। फिर फिर दूसरा होगा कि सूचनाओं का सूचनाओं का वृत्तीय प्रवाह, वृत्तीय प्रक्रम कह लीजिए। तो वृत्तीय में क्या होगा, देखिए ये जो डीएनए है, डीएनए से आरएनए बना, आरएनए, डीएनए से आरएनए बना, आरएनए से Protein बन रही है और Protein से आरएनए बन रहा है और आरएनए से डीएनए बन रहा है। ये वृत्तीय प्रवाह हो गया, सूचनाओं का वृत्तीय प्रवाह। मतलब सूचनाओं के वृत्तीय प्रक्रम में क्या हुआ, यानी सर्कुलर फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन में क्या हुआ कि डीएनए जो है, डीएनए से विभिन्न प्रकार के आरएनए बनते हैं, चाहे वो एमआरएनए हो चाहे वो टीआरएनए हो, डीएनए से विभिन्न प्रकार के आरएनए बनते हैं, इनका अनुलेखन होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है। और जो आरएनए है Protein के रूप में सूचनाओं का अनुवादन करते हैं। जो आरएनए है ये Protein के रूप में सूचनाओं का अनुवादन करते हैं, और जो Protein है ये आरएनए का संश्लेषण करती है। Protein आरएनए का, यानी Protein जो होती है ये आरएनए संश्लेषण का और फिर आरएनए डीएनए का संश्लेषण करता है। इस तरह से ये वृत्तीय प्रवाह हो जाता है, वृत्ति। आप देखें आणुजैविकी के केंद्रीय सिद्धांत में सूचनाओं का एक दिशिक प्रवाह, सूचनाओं का वृत्तीय प्रवाह और तीसरा होता है सूचनाओं का विपरीत प्रवाह, सूचनाओं का विपरीत प्रवाह। इसको दूसरे पेज में देख लेते हैं। देखिए सूचनाओं के विपरीत प्रवाह में तीसरा जो है, सूचनाओं के विपरीत प्रवाह में क्या होगा कि देखिए जो डीएनए है, डीएनए से आरएनए बन रहा है, आरएनए से Protein बन रही है, Protein का निर्माण हो रहा है। अब डीएनए से आरएनए, और कभी-कभी क्या होता है रिवर्स हो जाता है, यहां से आरएनए से डीएनए बनने लगता है। आपको बता दें कि ये किसकी वजह से होता है, तो जो टेमिन थे, टेमिन ने सन 1970 में RNA dependent dependent DNA polymerase की खोज की थी, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की खोज की थी। जो टेमिन थे सन 1970 में RNA dependent DNA polymerase enzyme की खोज की थी। और ये जो एंजाइम है, ये एंजाइम क्या करता है, एंजाइम को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहा जाता है। और आपको बता दें कि इस एंजाइम को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहा जाता है। DN RNA dependent DNA polymerase enzyme को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहते हैं। और यह एंजाइम करता क्या है, तो यह एंजाइम जो आरएनए है आरएनए से डीएनए, आरएनए से डीएनए बनाने लगता है। क्या करता है कि आरएनए से डीएनए के संश्लेषण का नियमन करता है और यह केवल उन वायरसों में पाया जाता है, उन वायरसों में पाया जाता है जिनमें आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है। आरएनए जेनेटिक मटेरियल जिनमें होता है, जिन वायरसों में, केवल उन्हीं में ये पाया जाता है। इस क्रिया को रिवर्स अनुलेखन कहा जाता है। जब आरएनए से डीएनए बनने लगता है तो उसे क्या कहते हैं? रिवर्स अनुलेखन कहते हैं। मतलब इसमें क्या हुआ कि आरएनए से पहले डीएनए बना, आरएनए से डीएनए बना और फिर डीएनए से एमआरएनए बनता है और एमआरएनए से Protein का संश्लेषण होता है। तो इस तरह से ये सूचनाओं का विपरीत प्रवाह हो जाता है। चलिए अब इन सबको परीक्षा में कैसे लिखेंगे, लिखने का तरीका भी आपको बता देते हैं। लिखना है, gene डीएनए अणु का एक ऐसा खंड है जिसमें विशिष्ट Protein अणुओं के संश्लेषण के लिए न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम के रूप में सांकेतिक सूचना संचित रहती है। फिर gene तथा Protein में संबंध की व्याख्या करना है। तो एक gene एक एंजाइम परिकल्पना के अंतर्गत बीडल एवं टाटम ने न्यूरोस्पोरा नामक एक कोशिकीय कवक पर प्रयोग द्वारा यह प्रदर्शित किया कि प्रत्येक gene एक विशिष्ट एंजाइमी Protein का संश्लेषण करता है जो एक विशेष क्रिया को उत्प्रेरित करता है। इस आधार पर उन्होंने एक gene एक एंजाइम परिकल्पना प्रस्तुत की, जिसके लिए उन्हें सन 1950 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस परिकल्पना के अनुसार यदि एक जैव रासायनिक प्रक्रिया कई चरणों में पूरी होती है तो प्रत्येक चरण एक एंजाइम द्वारा नियंत्रित होता है। फिर एक gene एक पॉलीपेप्टाइड परिकल्पना, एक gene एक एंजाइम परिकल्पना देने के बाद बीडल एवं टाटम ने पाया कि एंजाइम में एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं भी होती हैं तथा पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के संश्लेषण के लिए एक gene होता है। इस आधार पर उन्होंने एक gene एक पॉलीपेप्टाइड परिकल्पना प्रस्तुत की। डालेंगे अणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत या central dogma. तो डीएनए में संचित सूचनाएं किस प्रकार डीएनए से कोशिका द्रव्य में पहुंचती हैं, इस संबंध में कुछ प्रमुख संकल्पनाएं या परिकल्पनाएं निम्नलिखित हैं। पहला है सूचनाओं का एक दिशिक प्रक्रम। तो क्रिक के अनुसार डीएनए एमआरएनए के अनुलेखन द्वारा Protein संश्लेषण की सूचनाएं प्रेषित करता है। एमआरएनए अणु केंद्रक से बाहर कोशिका द्रव्य में पहुंचते हैं। इसके बाद एमआरएनए में न्यूक्लियोटाइडों के क्रम का अमीनो अम्ल में अनुवादन होता है। इसे सूचनाओं का एक दिशिक प्रवाह या central dogma कहा जाता है। डीएनए, फिर एमआरएनए, फिर Protein, इस तरह से एरो लगा करके अनुलेखन, अनुवादन और इसको डीएनए से डीएनए बन रहा है तो क्या होगा, द्विगुणन हो जाएगा। इसके बाद में इसके बाद में सूचनाओं का वृत्तीय प्रक्रम। तो इसके अनुसार डीएनए से विभिन्न प्रकार के आरएनए का अनुलेखन होता है। आरएनए Protein के रूप में इन सूचनाओं का अनुवादन करता है और Protein आरएनए संश्लेषण का निर्देशन करता है और आरएनए डीएनए संश्लेषण का निर्देशन करता है। इस तरह से डीएनए से आरएनए, आरएनए से Protein और Protein से आरएनए और आरएनए से डीएनए, इस तरह से वृत्तीय प्रक्रम हो जाएगा। फिर आगे तीसरा है सूचनाओं का विपरीत प्रवाह। तो टेमिन ने सन 1970 में RNA dependent DNA polymerase enzyme की खोज की थी। इस एंजाइम को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहते हैं। यह एंजाइम डीएन आरएनए से डीएनए संश्लेषण का नियमन करता है। यह केवल उन वायरसों में पाया जाता है जिनमें आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है। इस क्रिया को रिवर्स अनुलेखन कहते हैं। इसमें आरएनए से पहले डीएनए बनता है, फिर डीएनए से एमआरएनए बनता है और फिर एमआरएनए से Protein बनती है। इसी को यहाँ पर लिखना है आपको एरो के रूप में, आरएनए फिर डीएनए फिर एमआरएनए और फिर Protein. यहाँ आप एरो लगाकर इस तरह से बना सकते थे या फिर यहाँ आरएनए से डीएनए, डीएनए से एमआरएनए, एमआरएनए से Protein दिखा सकते हो। तो आशा है आपको पूरा वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।